हमारे बीच में मदू कुमारी रावत जी जो सरपंचे आई और उनका अंट्रोडक्शन हम खुद लेते हैं किस छेत्र से वो सरपंचे आपका नाम मदू कुमारी रावत ग्राम पंचेद बाद से डिस्ट्रिक बिलवारा और जो हमारी पंचेद है मंगरे एरिया में पूरा बिलवारा जिल्ले की लश्ट बोडर पर हमारी पंचेद है उसको अपने उमर बताएं पहले 23 है मेरे 23 उमर है आपके और आप इसनी जल्दी राजनी बापा अच्छा काम किया गाओं में जा जा के पाड़ी अरिया पिर बी इतना अच्छा काम करवाया उसके बाद वापस दूबरा नंबर आया तो फिर मेर को चुना मदू कुमाई रावज जे आप जब छेतर के अंदर जाती है और लोगों से मिलने जाती है गराम पंचाइट में मिलने जाती है तो आप कैसा अनुबर होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है कि लोगों से मिलना, कैसे क्या काम करना, जबकि मैंने सब को ऐसे सुदारा, मेरी पंचयात को मैंने ओडिएप किया, सराभ मुक्त किया, पूरी बाड़ी एरिया होने के कारण एक गड़ खुद्वा बड़ी मुश्किल से मेरी पंचेत को मैंने ओडियप की है अमला आपने सराब बंदी कि अब पूरे मला आपने जो सरपंच का जो छित रहाता है उसमें कहीं भी सराब का ऐसा कोई जंदा नहीं होता है तो अब आप जब सुरू में सही बेटा तुसे मेरे वेटा मैंने तुझे सरपंच बनाया है तो कुछ हमारे बवेशे के लिए भी कर फिर हमने पूरी महीलों की टीम बनाई 21 महीलों की टीम है गर-गर जाके समझाया और फिर वो नहीं समझ पाया तो दुखाने में जा जाके वो बहुत ले फोड़ी फो उनको अपने तिवर दिखाने पड़ते हैं नहीं पहले तो पूरी कठिनाई के सामना करना पड़ा कि वो बाते नहीं मान रहे थे फिर हमने एक जुट हो के महीलों की अब तो हमारे सेयो कर रहे होगी अधिकारी लोग सेयो कर रहे हैं जो आपके छेत्र के अंदर वो आपको सिर्वाती सिक्र करने हैं वैसे तो हमारे तुर्टल काम हो गएं सडख से पानी वानी विवस्ता अब मैंसरण करना चाहती है आगे बढ़े तरकी करे और सबसे मंत्री तक आगे जाके बढ़े आगे तरकी करनी है उन्हें यह थी मदू कुमारी रावत जी जिनोंने अपने हलका के अंदर अपने छेतर के अंदर बहुत विस्तार से काम किया चाहे नाली खरंजे का चाहे सकूल का और अपनी बात मनंवानें के लिए अगर संग्ठित हैं और अपने कोई काम कराते है तो आपकी बात को खिरतिक्भ माना जायगा कैमरामैन घॉतंव सब्सक्ति है झाल झाल झाल